जय माता दी friends, welcome back to my channel. आज हम फिर से एक DIY करने वाले हैं। ये मटकी मुझे मिली है, मतलब ये आ, रखी हुई थी। आप सभी को पता है कि मतलब फ़िलहाल मैंने प्लांट्स खरीद लिए हैं और उनको लगाने के लिए मैं कुछ ऐसा मतलब कर रही हूँ ना कि मतलब ज़्यादा बाद में ले जाने में दिक्कत ना हो। तो सबसे पहला प्रॉब्लम जो होता है ना वो ड्रेनेज होल्स बनाने का, कि हमारी मटकी कहीं से टूटे फूटे ना हो, हम ड्रेनेज होल बना लें। पहले तो मैं बहुत परेशान हुई, बाद में मुझे कमाल का आइडिया मिला कि मैंने ये बड़ी कील ली और नीचे जैसा कि कच्ची ज़मीन है तो बस थोड़ा सा सेटअप करके रखा और फिर अंदर इस कील को खड़ी करके हाथ से हल्का पकड़ के, हाँ थोड़े से जब हल्के हल्के बहुत हल्के हाथों से आपने मारना है और ये कील अपने आप अंदर धंस जाएगी। अगल बगल कहीं से भी कोई भी क्रैक नहीं आने वाला है आपके मटके में और बहुत ही आसानी से आपका ड्रेनेज होल्स इस तरह से तैयार हो जाएगा। और इस तरह से आप देख रहे हैं कहीं से कोई क्रैक वैक नहीं आया है और हमारा ड्रेनेज होल तैयार हो गया है। और पीछे की साइड से जो मतलब इस तरह से हल्का हल्का करेंगे तो ये अच्छे से मतलब प्रॉपरली हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा ड्रेनेज होल तैयार हो गया है। अब बारी आती है इसको पेंट वेंट करने की। तो इसके लिए जो नॉर्मल दीवार के लिए पेंट आता है ना, हम लोग मिट्टी के pot वगैरह को करने के लिए वही पेंट बढ़िया रहता है। और बट मेरे पास तो फ़िलहाल ये ऑयल पेंट ही मैं ख़रीद के लाई थी, जैसा कि आप सभी ने देखा, और मैंने शेयर भी किया था। और एक्रेलिक पेंट तो मैंने फ़िलहाल तो मतलब वैसे तो मैं पूरे pot को कलर कर देती, बट अभी के लिए मैं थोड़ा सा ऐसे ही राउंड सर्कल ड्रॉ करके और फिर कुछ उल्टा पुल्टा सा डिज़ाइन ऐसे ही थोड़ा सा बना ले रही हूँ ताकि pot थोड़ा सा सुंदर लगने लगे। अदरवाइज एक pot देखिए मेरे पास खड़ा और पड़ा है, तो मैं उसमें ऐसे ही प्लांट लगा लूँगी और उसको मैं पेंट वेंट अभी नहीं करूँगी। जब मैं मतलब अपने घर जाऊँगी ना तब भी मैं उसको पेंट करूँगी। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि मैं प्लांट्स लगा तो रही हूँ pot में, मैं इनको ले करके कैसे जाऊँगी इतने सारे। और इस वजह से मैं कोशिश कर रही हूँ एक pot में तीन से चार प्लांट्स लगा रही हूँ। तो देखिए एक सर्कल ऊपर हल्का सा ड्रॉ कर दिया, नीचे भी इस तरह से कर दिया। और आपने जब ऑयल पेंट यूज करें आप यानी कि, तो उसको यूज करने के बाद ओवरनाइट सूखने के लिए रखना होता है, बट मैंने ओवरनाइट नहीं रखा। इसको करने के बाद मैंने लगे हाथों एक्रेलिक पेंट से काम शुरू कर दिया था। ये देखिए मेरा रेड कलर का है। फ्रेंड्स इमीडिएटली मुझे pot रेडी करना था और मुझे मतलब कोई ख़ास डिज़ाइन समझ में नहीं आ रही थी। और मेरी सिस्टर ने देखा तो उसने कहा कि इससे अच्छा आप मुझे देती दे देती तो मैं इससे अच्छा pot बना के आपको दे देती। तो इस तरह से फटाफट से जो भी डिज़ाइन मुझे समझ में आया मैंने बना लिया। बस ऐसे मतलब तीन लीफ शेप में मैंने बनाया, मतलब कुछ खास अच्छा तो नहीं बना, बट हाँ ठीक है, ये है कि pot मुझे तो सही लगने लगा। मेरी सिस्टर ने तो मेरा मजाक उड़ा के रख दिया था। आप लोग भी कमेंट कर दीजिएगा आपको अच्छा लगा ख़राब लगा, क्योंकि आ, कोई काम करो अच्छा हो जाता है तो तारीफ़ें मिलती हैं, ख़राब हो जाता है तो फिर बुराइयाँ सुनने को मिल, मिलती हैं। बट ये है मेरा मानना है gardening में आप अगर कुछ भी उल्टा पुल्टा ड्रॉ कर लोगे ना कुछ भी, तो आपका pot तो सुंदर लगने ही लगता है।
बट ये देखिए तो इसी तरह से मैंने पूरे मतलब ये तकरीबन चार या पाँच फ्लावर ड्रा की, ड्रॉ किए हैं। और इस तरह से फटाफट से ड्रॉ कर लिया, देखिए कुछ इस तरह से। और इस तरह से देखिए हमने ये मतलब तकरीबन चार फ्लावर्स इसमें ड्रॉ किए हैं। और ये फ़िलहाल आखिरी का तो मतलब इतने स्पीड में किया कि मतलब क्या ही कहूँ, फ़िलहाल मैंने वीडियो भी फास्ट कर दी है ताकि आप लोग जल्दी से देख सको। और बस कुछ इस तरह से हमने ये बना लिया है। और हमारा ये जो मटका है ना, ये हो गया है रेडी। और इसके बाद मैंने ये छोटा सा एक और बस कर डाला फटाफट से सारे में। मुझे थोड़ा सा बीच में मतलब सेंटर में जो है खाली खाली सा लग रहा था। और जब मैं इसको बना रही थी, मेरे बच्चे साथ में मुझे बैठ के परेशान कर रहे थे उस वक्त। और मतलब क्या ही कहूँ फिर, लेकिन हाँ ये था कि मुझे आज वीडियो हर हाल में बना के अपलोड करनी थी। और इसको मैंने मतलब वीडियो अगर बात करूँ तो मैंने चार, तीन से चार के बीच में मैंने पेंट किया था। और शाम पाँच बजे तक मैंने इसमें, अब समझ लीजिए आप कि मैंने इसमें प्लांट लगा दिया। तो आप बस इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैंने कितने जल्दी इसको किया है, कि मैंने इसको सूखने का भी समय नहीं दिया। और ये स्पाइडर प्लांट मैं नर्सरी से लाई थी, मुझे फोर्टी रुपीज़ का पड़ा था, मैंने आपसे शेयर भी किया था। और अभी तक मैं इसको मतलब ट्रांसप्लांट नहीं कर पाई थी। तो पहले तो मैंने इसको जग में ट्रांसप्लांट करने का सोचा, फिर जब इसकी रूट्स को मैंने मतलब हटाया मिट्टी को, तो रूट्स मुझे बहुत बड़ी समझ में आई और मुझे लगा कि हाँ ये जग इसके लिए पर्याप्त नहीं रहेगा।
बंद करना।
तो फिर मैं pot सूखा नहीं है और मैं फटाफट से ऐसे ही इसको उठा लाई, हल्का सा चिपचिपा सा पेंट लग रहा था बट मैं उठा लाई।
अब बंद करो। मरे हो गया। हैं?
और इसके बाद सिस्टर ने थोड़ी सी हेल्प की, उसने मोबाइल को पकड़ा तो उसने कहा कि ऐसे डालो मिट्टी, कुछ नहीं होने वाला है। लेकिन हाँ बाद में मिट्टी थोड़ी चिपक सी गई थी। नीचे हमने कंकड़ रख दिए हैं और नीचे मैं बाकी कुछ मतलब गार्डन वेस्ट या कुछ भी नहीं डाली हूँ, क्योंकि गार्डन वेस्ट तो मैं अपने घर पे भी पा जाऊँगी। इसीलिए मैं प्लांट को पूरी मिट्टी से फिल कर रही हूँ, क्योंकि जब मैं घर पे जाऊँगी या मतलब जब भी, तो इस प्लांट को अगर मैं ट्रांसप्लांट जब भी करूँगी, रिपोर्ट करूँगी मतलब या प्रूनिंग वगैरह इसमें रूट्स की मतलब कुछ भी जब मैं करूँगी ना, तो इसमें मुझे डबल pot के लिए मिट्टी मिल जाएगी।
मम्मा मिट्टी के लिए।
बाद में मैं नीचे इसमें गार्डन वेस्ट भर दूँगी।
मम्मा मिट्टी के लिए।
और साथ में मेरा बेटा बैठ के वॉइस ओवर करते वक्त भी मुझे परेशान कर रहा है। इसने वीडियो बनाते वक्त भी परेशान किया था, वॉइस ओवर करते वक्त भी।
मम्मा मिट्टी के लिए।
अब क्या ही कहूँ मैं। तो इस तरह से देखिए मैंने फिर बाद में मैंने इसको जग के माध्यम से मिट्टी डाला और ये भूसी वगैरह थी मैंने नीचे डाला हुआ था तो मैंने उसको हटा दिया और मिट्टी मैंने काफ़ी ज़्यादा मात्रा में तैयार कर ली है। तो स्पाइडर प्लांट की मिट्टी बनाने के लिए आपने करना क्या है कि आप जो है फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल रख लीजिए, फोर्टी परसेंट आप जो है कंपोस्ट कर लीजिए और ट्वेंटी परसेंट आप इसमें सैंड बालू की मात्रा बीस परसेंट रखिए ताकि जो है हमारी मिट्टी वेल ड्रेन बने, पानी इसमें ना रुके, क्योंकि स्पाइडर प्लांट को बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। और स्पाइडर प्लांट जैसा कि हमारा एक इंडोर प्लांट है, इसको बहुत ज़्यादा लाइट पसंद नहीं है, इसको ब्राइट लाइट मतलब इसको डायरेक्ट सन की डायरेक्ट सनलाइट से बचाना है आपने, तो ऐसी जगह पे इसको प्लेस करें लगाने के बाद जहाँ पे इसको डायरेक्ट सनलाइट ना मिले। शेडी एरिया में रखें या फिर इंडोर रखें तो अच्छा रहेगा। और मैंने ये जब प्लांट लिया था तो इसमें रनर्स थे, जैसा कि मैंने आपको दिखाया है, तो मैंने इसके रनर्स को मतलब भी लगा दिया है। तो देखिए इस तरह से, और सिस्टर ने थोड़ी सी हेल्प कर दी तो इस वजह से फटाफट से लग गया। तो बड़े pot में लगाऊंगी तो ये अच्छे से ग्रो होगा, और जैसा कि कंपोस्ट वगैरह अच्छे से है तो इसकी ग्रोथ हो सकती है अब अच्छे से हो। क्योंकि मैंने गलती क्या की थी कि प्लांट्स को लाने के बाद मैंने बाहर नहीं रखा, इसको मैं अंदर ले आई, मतलब सीढ़ियों पर रख दिया। और मेरा जो मतलब यहाँ का है ना, तो मेरे मायके में ऊपर जो टेरेस वगैरह पे कोई ख़ास काम नहीं होता है, टेरेस पे जाना ही नहीं होता है। हम लोगों का किचन से लेके सारे काम जो होते हैं ना वो सब कुछ नीचे होता है, कपड़ा वगैरह डालने का काम भी हम लोग नीचे डारा पे करते हैं, तो टेरेस पे तो जाना ही नहीं होता है। और सीढ़ियाँ खुली नहीं और मतलब हल्की ब्राइट लाइट थी, लेकिन उस तरह का मतलब इसको एयर नहीं मिल पाया, तो मतलब बहुत अच्छे से नहीं चल रहा था प्लांट्स, इस वजह से मैंने इसको बाहर कर दिया है। और ये देखिए इस तरह से इसको लगा दिया। और बाद में मैंने इसमें इसका रनर एक जो निकला हुआ है यहाँ से टूट सा गया है इस वाला, तो इसी में से मैंने एक रनर तोड़ के और यहाँ पे लगा दिया है कि वो ख़राब ना हो, हमारा एक छोटा सा प्लांट ग्रो हो जाए। जब ये ग्रो हो जाएगा हल्का फुल्का, और मतलब जब मैं जाऊँगी तो अपने घर पे तो इसको मैं लगा दूँगी, क्योंकि अगर अभी मैं किसी और pot में लगाऊँगी तो बाद में मुझे ले जाने की प्रॉब्लम आएगी। और वैसे भी जितने भी रनर्स निकलेंगे मैं साइड में ही इनको लगाती जाऊँगी, या छोटे-छोटे ग्लास वगैरह में लगा के इसी में रख दूँगी, ताकि हमको ले जाने में स्पेस की दिक्कत ना हो। और एक और मतलब इसमें काफ़ी ज़्यादा रनर्स थे, अगर आपने मेरी वीडियो पूरी देखते हैं तो आपको ये वीडियो देखा ही होगा जिसमें मैंने शेयर किया था। तो बस इस तरह से हमारा स्पाइडर प्लांट ट्रांसप्लांट हो गया है। एक चीज़ का ध्यान रखें, गर्मियाँ चल रही हैं तो इसको शॉवर करके पानी डालें, जब भी पानी डालें स्प्रे के ज़रिए डालें, हाथ से स्प्रिंकल करके या DIY जुगाड़ वगैरह लगा के, वो भी मैं आपसे शेयर कर दूँगी। तो स्प्रे से डालेंगे तो प्लांट्स आपके गर्मी में खिलखिलाते रहेंगे, क्योंकि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा पड़ रही हैं, इनको शेडी एरिया में रखिएगा और ओवर वाटरिंग मत कीजिएगा। वैसे तो डेली पानी की ज़रूरत पड़ेगी, बट हाँ देखिए अगर आपकी मिट्टी गीली है तो पानी आप मत डालिए। और यहाँ पर मैंने शॉवर करके प्लांट को पानी दिया है, देख सकते हैं ये मैंने pot था, बस इसी में <laughs> धुल के इसी से मैंने वाटरिंग कर दी, इसको ढला भी दिया। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नया है चैनल को subscribe करें। और प्लांट को ट्रांसप्लांट करने के बाद तीन से चार दिन कम से कम आप इसको शेडी एरिया में, बिल्कुल शेडी एरिया में रखें, जहाँ पे धूप बिल्कुल भी ना पड़े। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।